Hello friends, welcome to the Knowledge Seekers guys तो Engineering के First Year Admission के लिए Cap Round 1 की Option Form Filling Process अब शूरू हो चुकी है इस वीडियो में मैं आपको डीटेल में बताने वाला हूँ कि कैसे हमें अपना जो Option Form है उसे फिल करना है Option Form फिल करते समय कैसे हमें कैसे हमें Colleges को जो Preference है वो देना है कैसे Choice Code के इस से हमें जो Colleges से वो Select करना है और भी काफी सारे Important चीज़ है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो पूरा इंट तक देखते रिए ताकि आपको सारी जो Information है वो सही से मिल जाए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीज़े क्योंकि आने वाले वीडियो आपके लिए और भी Important रहने वाले है तो Option Form फिल करने के लिए आपको आजाने है Official Website पर यहापे आने के बाद आपको क्लिक कर लेना है B.E.B.Tech पर जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको Already Registered का Option मिल रहा होगा इस पर क्लिक करके आपको कर लेना है Login जैसे आप Login करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा जो Interface है वो आपको देखने को मिल जाएगा यहापे भी आपको Option Form का जो Option है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा प्लस यहापे हमें काफी सारे जो Instructions है और हमारे Option Form का Status है वो देखने को मिल जाता है Starting में जो Status है वो आपको Incomplete देखने को मिल जाएगा जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो maximum आप 300 जो choices है वो डाल सकते हो और minimum 1 जो choices है वो आप डाल सकते हो प्लस यहाँ पर यह भी बताया गया है कि अगर आप एक बार confirm करके अपना option form submit कर देते हो उसके बाद आप अपने option form में कोई भी change है वो नहीं कर पाओगे तो जब भी आप confirm करके submit करोगे तो 2-3 बार अच्छे से check कर लेना ताकि कोई भी जो mistake है वो आपसे ना हो बागी के जो instructions है गाइस वो आप पढ़ सकते हो तो चलिए देखते कि कैसे हम अपना जो option form में वो fill करेंगे और further जो process है वो कैसे रहेगी option form fill करने के लिए हमें click कर देना है proceed to fill option form पे proceed to fill option form पे click करते हैं आपके सामने कुछ ऐसे जो options है वो आपको देखने को मिल जाएंगे सबसे पहले तो आपको यह आप एक green button देखने को मिल जाएगा जिस पे लिखाए view personal information and important instructions इस पे click करके आपको अपनी personal details plus important instructions पढ़ लेना है आपका जो option form है उसमें कुल मिला के आपको charge steps देखने को मिल जाएगी यह charge steps क्या है पहले मैं आपको यह बताता हूँ पहली step है shortlist your options इस step में आपको जो आपको colleges है उनको करना है shortlist जैसे colleges के जो भी अपने नाम अपने list में लिखे होंगे जो branch लिखी होगे उनको आपको shortlist करना है वो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको detail में बताता हूँ second step है set your preferences तो first step में जितने भी colleges आपने choose की होगे उनको आपको second step में preference देना है कौनसे college को आपको first number पर रखना है किसको second number पर रखना है किसको last में रखना है यह आपको second step में करना है और preference काफी important होता है सही से जो preference है वो देना फिर है third option यह है option form summary थर्ड आप्शन में आपको पूरा जो option form है वो देखने को मिल जाएगा जैसे आपने second step में preference दिया था तो preference wise फिर आपको वापर जो colleges के लिए step वो देखने को मिल जाएगी जिसको आपने first preference दिया था वो उपर देखने को मिल जाएगा जिसको आपने last preference जाता वो आपको फिर वापर नीचे देखने को मिल जाएगा अगर यहा तक आपको कोई भी change करना है तो आप वापस जाके preference change कर सकते हो college को और कुछ colleges add करना है तो वो भी कर सकते हो कोई tension लेने वाली ज़रूरत नहीं है जब तक आप submit नहीं करते हो तब तक आप अपने option form मे वो कर देना है submit जैसी आप submit कर दोगे तो आपको अपना जो status है वो complete देखने को मिल जाएगा तो चलिए अब detail में देखते है कि कैसे हमें अपने जो colleges है उनको shortlist करना है तो colleges को shortlist करने के लिए यह आपको कुछ ऐसे options है वो देखने को मिल रहे होगे सबसे पहला जो option है वो यह है select courses named ठीक है तो यह पर आपको जो भी branch चाहिए जो भी branch आपको अपने option form में डालना है उसके जो options है वो आपको यह पर देखने को मिल रहे होगे अब suppose देखे कई अगर आपको computer से related branches में admission चाहिए तो यह आपको computer से related काफी सारी अलग-अलग branches का जो नाम है वो देखने को मिल जाएगा कुछ university में computer से related branch का नाम computer engineering होता है कई पर computer science and engineering होता है कई पर computer science and design होता है इसमें बहुत बड़ा difference नहीं होता है university university में नामों में हमें जो फरक है वो देखने को मिलता है तो जब आप form भरोगे तो जो भी college आपने लिखा हुआ है या फिर जो list बने ही है जिस तो अभी suppose मुझे computer science and engineering की जो branch है वो चाहिए तो मैं इस पर कर ले रहा हूँ select है select करते ही या पर computer science and engineering जो है वो आ गया है इसको अगर आपको change करना है तो वो change भी कर पाऊगे फिर या पर आपको select करना है कि computer science and engineering से related branch आपको कौन से university में चाहिए ओके तो या पर सारी universities के जो university से affiliated colleges कौन से district में है नाशीक पूने अहमद नगर तो आपको कौन से district में college चाहिए तो वो आप यहा से select कर सकते हो सब्सक्राइब कर रहा हूँ पूने पूने select करते है फिर यह आपको extra जो options है वो देखने को मिल जाएंगे यह select institute status तो इसको मैं यही बोलूँगा कि all पे ही क्योंकि अगर आप government पे क्लिक करोगे तो फिर आपको बस government के ही option देखने को मिलेंगे अगर autonomous पे करोगे तो autonomous के ही मिलेंगे ठीक है तो मैं बोलूँगा कि all पे ही रखना तो आपको सारे जो options है वो देखने को मिल जाएंगे फिर यह आपर select institute autonomy status अगर आपको बस autonomous colleges के ही option चा non autonomous के चाहिए तो non autonomous पे क्लिक कर सकते हो मैं तो इसको all पे ही रखूंगा ताकि मुझे सारे जो options है वो देखने को मिल जाए ठीक है फिर यहाप है minority status अगर आप minority में आते हो specific कुछ minority है तो वो आप select कर सकते हो नहीं तो इसको all पे ही रखना ठीक है और फिर यहाप इसको yes करते हो तो आपको देखने मिलेगा एक यहापे note यह जो red note है यह काफी important है देखो guys अगर आप एक ISS student हो जिसको TFWS के through admission मिलता है तो फिर आप second year में जो अपना college है वो college में जो branch है वो change नहीं कर पाऊगे जिनको without TFWS category wise या फिर open category से admission मिलता है वो change कर पाएगे अपना second year में branch बट अ तो इससे जादा कोई फरक नहीं करना नहीं पड़ता बहुत ही कम जो students है वो second year में branch change करते है तो TFWS का yes करना है तो yes करो नहीं तो फिर अगर आपको all पे रखना है तो all पे आप click करके रख सकते हो ठीक है अब मैंने सारे जो filters है वो यहापे डाल दिया है अब मैं करूंगा search institute पे click जैसे मा search institute पे click करता हूँ तो यहापे मुझे कोई भी जो option है वो देखने को नहीं मिल रहा है तो ऐसे काफी सारे लोगों के साथ हो सकता है क्योंकि suppose computer science and engineering एक ऐसी branch है जो computer जो पूने university के अंदर नहीं आती है तो फिर मैं यहापे जो है वो branch अपनी change कर लेता हूँ मैं अलग university में रखते तो वह आपके options आ जाते है तो ऐसा आपके काफी बार हो सकता है ठीक है तो मैंने यहापे computer engineering डाल दिया है पूने university डाल दिया और बाकी filters डाल दिया यहापे मुझे जो options है वो देखने को मिल रहे ठीक है तो जैसे मेरी colleges की list मैंने बनाई है उसके according में यहा choice code के अनुसार select करूंगा ठीक है tfws की जो choice code है वो आपको उसके आगे t देखने को मिलेगा जिसके आगे t आपको देखने को मिलेगा वो समझ लेना वो tfws वाले है और जिसके आगे आपको t देखने को नहीं मिलेगा यह normal है ठीक है अब यहाप आपको colleges के option select करने के लिए आगे में आपको जो boxes है वो देखने को मिलेंगे अगर आप इस पर टिक करोगे तो जिस पर भी आप टिक करोगे वो सारे जो options है वो आपको फिर down side पर देखने को मिल जाएंगे कैसे है जैसे आप option पर click करोगे जैसे मैंने या पर 3 option पर click किया है और अगर मैं इसको करता हू add selected options पे click तो जैसे मैं add selected option पे click करूँगा तो मुझे जो मैंने option select किये थे वो तीनों जो option है वो मुझे देखने को मिल जाएंगे नीचे वाले side पे ठीक है तो ये तीनों जो options है वो मुझे नीचे देखने को मिल रहा है अगर मुझे पूने university के लावा नागपुर उनिवर्सिटी के अंदर आने वाले colleges के भी जो options है वो डालना है तो मैं यहाँ पर university जो है वो change करता हूँ और search institute करता हूँ ठीक है तो यहाँ पर देखो मुझे नागपुर के colleges के जो options है वो देखने को मिल रहे ठीक है तो जैसे यहाँ पर विंसेंट पलोटी वाला college है तो मैं इसको select कर लेता हूँ यहाँ से और add selected options पर डाल देता हूँ ठीक है तो मुझे नीचे में जितने भी selected मैंने options किया है वो यहाँ पर मुझे देखने को मिल जाएंगे ठीक है ऐसे करते करते जो भी अलग branch आपको चाहिए जो भी आपको university में options चाहिए colleges के अभी अगर मैं इसको change करता हूँ अगर मुझे एक ENTC branch भी चाहिए या फिर मुझे और कोई branch चाहिए जैसे मुझे यहाँ पर चाहिए data science ठीक है और यहाँ पर मैं search institute करता हूँ तो data science related मुझे जो choice code के according जो options है वो मिल जाएंगे जैसे यहाँ पर रामदेवबबा college के option आ गया है तो मैं इस पर tick कर लेता हूँ और add selected option पर कर देता हूँ ठीक है तो यह फिर मेरे इतने जो colleges है वो short list हो गया है तो जैसे आपने list बनाईए उसके according आपको यहाँ पर filters डालके colleges के जो options है वो search कर लेना है और उन पर tick करके आपको add select option पर कर लेना है click जैसे click करोगे तो आपको नीचे side में जो options है वो देखने को मिल जाएंगे अगर कोई गलती से tick हो जाता है और आपने add कर दिया है अगर आपको इसको delete करना है तो देखो जैसे मुझे suppose यह college of engineering coep को delete करना है तो इस पर click करके delete selected option पर click करके मैं इसको delete भी कर सकता हूँ ठीक है तो इस प्रकार से आपका जो भी आपने list बनाईए उसके according आपको सारे जो colleges है वो select कर लेना है जितने भी आप colleges select करोगे और add selected option पर click करोगे तो वो सारे जो colleges है वो आपको नीचे side में देखने को मिल जाएंगे first step में हमने जो colleges है उन्हें तो shortlist कर लिया अब हम जाएंगे second step में तो second step में जाने के लिए हमें click कर देना है save and proceed पे save and proceed पे जैसी आप click कर लोगे तो हम आजाएंगे second step में जो है set your preferences अगर आपको इस step से first step में वापस जाना है अगर आप कुछ भूल गयोगे कुछ college का नाम डालने के लिए तो आप first step पे click कर देना तो आप वापस first step में आ जाओंगे जो college के नाम डालना है वो डाल देना और save and proceed पे click कर देना तो आप वापस second step में जा सकते हो या आप changes कर सकते हो ठीक है second step में हमें देना है preference तो preference देना बहुत important होता है जैसे आप preference दोगे वैसे आपको college मिलने के जो chances है वो रहेंगे और एक बात याद रखना जिस college को हम first preference देते और अगर आपको वो college लगता है तो उसी college में आपको जो admission है वो लेना पड़ेगा ठीक है तो maximum students ऐसी करते हैं कि first preference पैसे ही college डालते है जो कि लगने के जो chances है वो कम रहते है जिनका rank 1, rank 2 आता है वो first preference का उनको college लग जाता है बट जिनको कम percentile है तो वो first preference पैसे ही college डालना जिसके लगने के chances कम रहेंगे क्योंकि अगर आपको first preference का college लगता है तो फिर आपको वो college लेना ही पड़ता है फिर आपके पास option नहीं रहेंगे और first preference के अलावा कोई भी अगर आपको college लगता है तो फिर आपको self freeze, not freeze, go for betterment ये सारे जो options है वो मिल जाते है अब हम देखेंगे कि कैसे जो preference है वो दे सकते है तो preference देने के लिए जिस college को आपको first preference देना है उसके उपर सबसे पहले click करना है आपको click करना इन boxes पे जिसको first preference देना है उसके उपर पहले click करना है सपोज मुझे रामदयो बाबा को first preference देना है तो मैं इसके उपर पहले click करता हूँ तो इसका जो number है वो 1 आ गया ठीक है, फिर मुझे देना है preference government college को तो इसको मैं click करता हूँ तो यहापर फिर 2 आ जाएगा अब सारे जो preference है वो देने के बाद आपको पूरा जो list है वो कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा आपके अगर बड़ी list है तो फिर आपको सारे जो preference के number है वो देखने को मिल जाएगे जब preference दोगे तो ध्यान से देखना mistake मत करना, जिसका cutoff उपर है उपर का preference देना, मतलब जिसका cutoff हाई है उसको first preference और accordingly decreasing order में cutoff के जो preference है वो आप दे देना, ठीक है सब preference सही से देने के बाद आपको कर लेना है, क्लिक फिर save and proceed पे save and proceed पे जैसे आप क्लिक करोगे तो जैसे आपने preference दिया उसके according colleges के जो list है वो आपको देखने को मिल जाएगी जैसे मैंने रामदेव बाबा college को first preference दिया तो ये मुझे ऊपर देखने को मिल जाएगा फिर second college उसके नीचे, third preference वाला college उसके नीचे मतलब पूरा सही से arrange होके आपको पूरा जो list है वो देखने को मिल जाएगा अगर आपको लगता है कि मैंने पूरा जो form है वो सही से बढ़ा है सारे जो preference है वो सही से दिये है तो आप आगे बढ़ना अगर कुछ गलती किया है वापस जाके आप जो changes है वो भी कर सकते हो ठीक है changes आप कभी भी कर सकते हो जब तक आप confirm करके submit नहीं करते हो तब तक आप जो changes है वो कर सकते हो ठीक है तो अगर आपको लगता है सब सही से भर दिया है तो फिर आप थर्ड step में भी save and proceed कर देना फिर आप जाओगे 4th step में 4th step में overall पूरी जो summary है वो आपको देखने को मिल जाएगी अपने option form में confirm button पे click करके login करते समय जो password का आप use करते हो वो password बहाँ पे डालके आपको अपने जो option form है वो कर देना है submit जैसे आप अपना option form submit करते हो तो आपको अपना जो status है option form का वो complete देखने को मिल जाएगा इस type से guys हमें अपना जो option form है वो fill करना है option form फिल करते समय काफी सार जो students है वो mistake करते है और काफी सार students को confusion होता है जैसे वो select कर देते है या पे computer की branch बट उनको उस college के जो options है वो देखने को ही नहीं मिलते है अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो जो यहापे अलग-अलग नाम से उनको try करना और search करना तो आपको अपने colleges के जो options है वो देखने को मिल जाएंगे preference देने के time भी बहुत ही easily और आराम से जो preference है वो देना जादा घाई गडबर मत करना preference बहुत important है अगर आप सही से preference दोगे तब ही जाके आपको बढ़िया जो college है वो मिलने के chances रहेंगे प्लस पहले सी आप एक paper पे पूरी जो list है वो बना के रखना और उसके according सारे जो colleges है उनको shortlist करना कोई भी colleges को गलती से भी जो है वो miss मत करना अगर miss करते हो तो फिर वो college मिलने के जो chances है वो आपको बिलकुल भी नहीं रहेंगे ठीक है तो इन सारी चीज़ों का ध्यान रख तो subscribe करके bell icon जरू से दबाद दीजिए ताकि जब मैं वीडियो डालू तो आपको notifications के through updates मिलते रहें